और उस्ता आड ये उस्ता जो कारीगर हैं ये आई थे मुल्दान पाकिस्तान से आज की डीड में पाकिस्तान है पहले तो इंदोस्तान था उस्तान से और अंदर जड़ी पेंटिंग को इरी जिस चीज ताहीं राजस्थान जड़ा बड़ा मशूर है और भी तुसे ही दसगी इतने लोकें करने भी गालबात करागी और भी जाने है कि बिकाने चाही केड़ी केड़ी चीज जाना है जड़ियां हाई-लाइट जड़ियां ओनी चा पेंटिंग को क्या कहते हैं पहले तो वो बताए हैं हमारे दर्शुकों को यह पेंटिंग को उस्ता आर्ट कहते हैं उस्ता आर्ट मतलब उस्ता आर्ट का मतलब होता है उस्ता मतलब उस्ता और उस्ता आर्ट यह उस्ता जो कारीगर है यह आए थे मुल्दान पाकिस्तान से आज की डिड़ में पाकिस्तान पहले तो इंदोस्तान था वहाँ से ही आएं महराजा ने इनको बुलाए था अपने यहाँ नकाशिटे महराजा गंगा सिंग की इन्होंने जुनागर फॉर्ट में आप देखेंगे यह उस्ता आर्ट काफी हो रखे हैं सोने चांदी में हो रखे हैं सोने चांदी में महराजा के और हमारा इस हवेली में भी हमने वही उस्ता जो कारिगर है उस टाइम पर महराजा गंगा सिंग ने इनको यहाँ पर बसा दिया था तो उनकी कौम आज भी है, वो यही काम करते हैं, और काफी महंगा यहार्ट है, यह इसको हमारी हवेली में बनाने में, कितना महंगा कुछ बता सकते हैं, काफी महंगा, मतलब कि अगर आप 10 भाई 10 के कमरे में करवाते हैं, तो 10 लाक से 2 लाक लग सकता है, उसके बॉर्डर और दो बैंक्वेट में, रूम में, जो उपर के अपने रूम है, फर्स फ्लोर के, नीचे के मोडिफाई किया, उपर के हमने बाहर के मोडिफाई नहीं किया, दर्वाजे वगरा सारे सो साल पुराने हैं, दर्वाजे सब सो साल पुराने हैं, उसमें जैसे गाउं में आपक कुंडिया लगती है और लालटेन वगरह होते हैं तो वो थीम दिया है हमने उपर और यह उसता आर्ट पूरे हविली में होने में कम से कम 6-7 महिने लग गया थे तो काफी common ड़िया है। आम लोगों को लगता है यह आपको जैसे आप देखेंगे तो यह उसी की तरह लगे गा वाल पेपर की तारह लेकिन एक्टो constellation वाल पेपर्स क्या सिक्स मन्स में फिनिश हो जाते हैं साथ साल से हो रहे हैं और आपने अभी वीडियो लिया होगा काफी शाइनिंग आज भी है ऐसा लगता है आज ही बनाया है उसको क्या कुछ वेल्डिटी होती है आम इंसान के लिए तो इंपॉसिबल है और वो उसको दिन दिन भर में थोड़ा बहुत कर पाते हैं तो ये उस तार्ट की खासियत है और क्या खासियत है आपके इस होटेल की अपने होटेल की हमारे यहां पे हरिटेज बार है हरिटेज बिल्डिंग है तो सारे चीज़ हरिट सुल्तानी हरिटेज बार तो उसमें सारे थीम बने हुए सलमान कान वाले सुल्तानी अखाड़ा वाले तो यह इसका अंबियंस काफी बढ़िया है अच्छा है और यहां पे जो रेट्स है अंबियंस को देखती हुए काफी चीप है चीप एंड बेस्ट फूड की कॉलिटी भी हमारे जो शेफ हैं वो आपके जो फाइस टाफ के शेफ है अपने अपने इंडियन काफी लॉक डान के बाद में और आपके अभी जब स्टार्ट होगा तो शौथ इंडियन भी करेंगे लेकिन फिलाल राजस्थानी जो डिशे जैंड न जो आपके घट्टी की सबजी ह बनेंगे आपको ढावे में मिले लेकिन होटल जो शेफ बनाते हैं शेफ थो यहीं चीज़े भनाएंगे आपको बाहर भी मिलती है यहां भी मिलेगे आपसे पूछना चाहूँगी कि पडिका नहीं मैं बात करूंगी कितनी और इसी हवेलिये हैं जो अब होटेल में convert हो चुकी है महराज़ के हवेलिया है लालगड पालस होटल में आपका नरेंद्र भावन है वो भी महल माता जो है एक बिल्डिंग में जो रहती है चार फेज बने हुए उसमें एक फेज में जो राज माता रहती है महाँ पर जाना एलाओड नहीं है और बाकी को बाकी होटल को भी आपको पर्मिशन लेने के बाद यह लोग इंट्री करते हैं इनका आप कोई भी जा सकता है म्यू जो में देखने मिले वो लोग क्या-क्या इस्तिमाल करते थे आखरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगी पुरानी बिल्डिंग्स पुराने के लिए इनमें रहना जादा अच्छा लगता है यहां फिर यह जो नए फ्लाट्स बिल्डिंग्स इनमें रहना पसंद करते है रा प्रफाइल के लोग भी हैं और काफी लोग जमीन से जुड़े हैं यहां के लोग बहुत बड़िया हैं मतलब कि ज्यादा जंग डालो टाइप कहनी है अग्रिशिव नहीं होते हैं और काफी बड़िया है अगर कोई हो रहा तो समझतिए कोई बहार कहीं हो गा यहां का सब सही है तो देखिया खांड मिठे लोग डोगरे पुजी राजस्थान खमागणी भी कर लिया कि ले वी दिखी ले और कन्ने इथे अपने जने और लोग मिलिये कि इने आखिया कि बिकरेर दे लोग जड़े न है ओ ज्यादा गुसे जनी आंदे है गुसा उने ही थोड़ा क जड़ी आखिये है सेरच का यह कि हर कुसे करने गालबात कर देना है और सब तो इंपोर्टन चीज जड़ी में आख लगी ही कि सचेंगे जस्विले तो पराने के लिए परानी बिल्डिंग जो रोल लगी पोवना तो मन नहीं करता है कि आस नवे बिल्डिंग या नवे फ् पूनम जी आप मुझे यह बताओ कि यह जो बिल्डिंग है जो अब होटल बन चुका है यह बिल्डिंग कितनी पुरानी है यह बिल्डिंग सो साल पुरानी यह 1921 की है 1921 की यह बिल्डिंग है यह कि यह पहले हवेली थी यह शुरू से ही होटल था नहीं यह पहले महाराज गंगा सिंग का ये हवेली थी उसके बाद ये मतलब गॉर्मेंट ओफिस रहा उसके बाद ये हमारा होटल है गॉर्मेंट ओफिस ये कितनी देर के लिए रहा ये करिबन पचास साथ साल साल तक रहा कौन सा डिपार्टमेंट था है अब गारी ओफिस अच्छा फिर उसकी बाद ये होटेल कब बना है होटेल बने हुए इसको साथ-ाठ साल हो गए आप मुझे ये बताओ ये बिल्डिंग जितनी खूपसूरत है ये पहले जब ये होटेल आपने बनाना इसको शुरू किया तब इसकी हालत कितनी खस्ता हो चुकी थी या तब भी इतनी ही खूपसूरत थी हाँ पहले से भी ऐसी थी फिर हमने और मोडिफाई करवाया है पहले इसमें उस्ता आर्ट वगरा नहीं कर रखे थे अब हमने इसमें उस्ता आर्ट वगरा सब कुछ करवाया है और बेंटिंग वगरा करवाई है तो जब से ये होटेल बना है आपने कि साथ साल पहले ये हो तोटल कनवर्ट हुआ था तब ही इसकी इसका काम हुआ था उसके बाद दुबारा काम नी किया गया है अब मुझे यह बताओ आप बिकानेर के रहने वाले जी मैं बिकानेर में और ऐसी क्या-क्या खासियत है क्या इसी चीजें हैं जो बाकी सब स्टेट से यूटी से अलग है मतलब यहां का खान पान है और लोगों की जो लेंग्वेज है वो सबसे अलग है मतलब और यहां हर किसी को मतलब यह से नहीं बोलते कि यह अन्जान है सब को अपना ही मानते कोई भी मतलब इस्टेश चे आता है वो अपनी फैमिली की तरह रहता है आपने लेंग्वेज की बात की तो मैं जम्मू की हूँ तो जब हम किसी कोई हमारे घर पर आता है हम किसी का वेलकम करते हैं तो हम तो कहते हैं कि तुन्दा मता मता मलार करनेया तो अब यहां पर जब कोई आता है तो आप कैसे उसका वेलकम करते हैं हम उसका बोलते हैं खमा जी तो आप मेरे को ख्मा खणी बोलना सिखाओ मैं आपको बनाया जैसे खुतरम खंमा खणी हुकम घंता टो आप लोगज मैं दूसरी अवाँ गधिर न किसी को बैंटने के लिए बोलते हैं तस बोलते हैं हो से उसा अंचै सब्सक्राइब एक जाया व बन लोग। miyah rgn had breakfast पो मारवड़ी वेसं में में उसको सिरbane बोलते है और स्टाम का जो खाना होता है तीना की उसको बोलता म like आधार सब्सक्राइब छाँ दोपारा है और रात का खाना उसको बोलता अंडेराuencia डी Heart आप दिवक चाहिए में आप बने जहां चाहिए जोस्ते हो वहा पर आकर आखे वह चीजने करें हां जुनागड भरत हैं जुनागारथ इस्ट्री फोर्ट के जो मार रिले-टीव कुछ मईं आपको जहन करें हो त। में काफि पुराना कि इस को तो सू साल से भी अब तो उनके वहां दो मन्दिर बन गए देश नोक में एक पुराना मन्दीर है एक नया मंदीर है पुराने वाले में लोग कम जाते हैं लेकिन निया वाले मंदिर जैंड्या घ्रू actors अब जो अब अब जो मैं बोलूगी वो आपको रोपीड करना है ठीक है अब आपको सिखाते हैं कि जमू में डोगरे रहते हैं डोगरे जब किसी का वेलकम करते हैं तो वो कैसे करते हैं तो जो मैं बोलूगी वो आपका नाम आपने बताया था पूनम है ना तो बोलो आउं पूनम तुसे स तुस्षीं सारे सोग क्या था मता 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 मेर तुनक करना तुसे कि मुलार भी करना सखा व्राजिस्थान आई और मैंने यों आगगी की राजस्तान इपन्शान इवं और कि पराणी पराणे किले पराणी पराणी महराजा टे टाह्मदए हवेलीया जडियान उइधे चैजान जडियान जिसे यहां की सकते हैं है इत्ते आए सांव मोच चीज़ जडियान दिखनी चाही रही हैं हिस्ट्र झाल झाल